Drishti IAS के audio article programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा article the Indian express में छपी खबरों, India may see more heat waves, droughts, cyclones, IPCC report और climate change leading to melting glaciers, depleting snow cover in Himalayas, IPCC report एवं डाउन टू अर्थ में प्रकाशित लेख IPCC report 2021 what do we expect in future के समृद्ध सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti I English.
IPCC की छठी आकलन रिपोर्ट। इंसान का अस्तित्व तब तक है जब तक कि यह प्रकृति है। प्रकृति के साथ इंसान के तालमेल का नाम ही दरअसल जीवन है। लेकिन जब ये तालमेल टूटने लगता है तो जीवन की कड़ियां भी टूटने लगती हैं। साफ शब्दों में कहें तो प्रकृति है तो इंसान भी है। यह बात आज के समय में काफी सही सी प्रतीत होती है। प्रकृति और पर्यावरण से छेड़छाड़ के दुष्परिणामों के असर हमें आज तकरीबन हर अध्ययन और शोधों में देखने को मिल रहे हैं। दरअसल जलवायु परिवर्तन को लेकर बीते कुछ सालों से कई वैज्ञानिक हमें चेतावनी देते रहे हैं। इन्हीं चेतावनियों के बीच हाल ही में Intergovernmental Panel on Climate Change यानी IPCC ने अपनी छठी आकलन रिपोर्ट AR6 का पहला भाग पेश किया। IPCC ने यह report climate change 2021 the physical science basis नामक शीर्षक से जारी की। इस रिपोर्ट को वर्किंग ग्रुप वन के वैज्ञानिकों ने तैयार किया है। बता दें कि इस रिपोर्ट के जरिए वैज्ञानिकों ने जलवायु परिवर्तन की वजह से भविष्य में होने वाले बहुत चिंताजनक खतरों को लेकर पूरी दुनिया को चेताया है। इस रिपोर्ट में सबसे अधिक जोर global warming पर दिया गया है, जो जलवायु परिवर्तन के सबसे प्रमुख नतीजों में से एक है, जबकि global warming के लिए सबसे बड़ी वजह मानवीय गतिविधियों को बताया गया है। ऐसे में हमें IPCC की छठी आकलन रिपोर्ट में निहित सभी प्रमुख बातों को समझना होगा। साथ ही हम समझेंगे कि दुनिया और भारत के लिए इस रिपोर्ट में क्या कुछ जलवायु खतरों का संकेत किया गया है, इससे निपटने की दिशा में हम क्या कुछ कर सकते हैं। इस audio article के हम इन सभी बिंदुओं को विस्तार से समझेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं कि जलवायु परिवर्तन पर जारी यह रिपोर्ट आखिर क्या कहती है। हिमालय हो या मैदानी हिस्से, हर जगह धरती गर्म हो रही है। जहां एक तरफ सतह के तापमान में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है, वहीं दूसरी तरफ सर्दी की अवधि और इसके असर में भी कमी आ रही है। अगले 20 से 30 साल यानी 2050 तक जलवायु स्थितियां और ज्यादा गंभीर हो सकती हैं। न सिर्फ चरम तापमान और वर्षा वाली बाढ़ की आफत बढ़ सकती है, बल्कि सर्दी और कोहरे में बड़ी कमी भी आ सकती है। इतना ही नहीं, अम्लीयता बढ़ने से समुद्रों के भीतर वनस्पतियों से मिलने वाले ऑक्सीजन में भी कमी आ रही है। वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के सतह पर बढ़ने की प्रबल परिस्थितियां भी बन रही हैं। यह अनुमान IPCC के वैज्ञानिकों ने अपनी छठी आकलन रिपोर्ट में लगाया और दुनिया भर के देशों को जलवायु परिवर्तन के खतरों को लेकर चेताया है।
साथ ही इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया के हर क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन के कारण बड़ी क्षति हो रही है। स्वयं यूएन प्रमुख एंटोनियो गुटेरेस ने इस रिपोर्ट को मानवता के लिए खतरे की घंटी यानी कोड रेड फॉर ह्यूमैनिटी बताया है। गौरतलब है कि पेरिस जलवायु समझौते का लक्ष्य दुनिया का तापमान दो डिग्री सेल्सियस से अधिक बढ़ने नहीं देना है और इसे एक दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस पर ही रोक देना है। बता दें कि पूर्व औद्योगिक काल से तापमान में एक दशमलव एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई है, लेकिन IPCC की रिपोर्ट की माने तो पृथ्वी की औसत सतह का तापमान साल 2030 तक 1.5 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाएगा। तापमान में यह बढ़ोतरी पूर्वानुमान से एक दशक पहले हो जाएगी। वैश्विक सतह का तापमान 2011 से 2020 के दशक में 1850 से 1900 की तुलना में 1.09 डिग्री सेल्सियस अधिक था। 1850 के बाद से पिछले पाँच साल रिकॉर्ड स्तर पर सबसे गर्म रहे हैं। आगे भी औसत वैश्विक तापमान में ऐसी ही वृद्धि जारी रहेगी और इस सदी के अंत तक 1850 से 1900 की तुलना में 5.7 डिग्री सेल्सियस तापमान की वृद्धि हो सकती है। नतीजतन समुद्र की सतह की तुलना में भूमि की सतह अधिक गर्म होती रहेगी। हालाँकि आर्कटिक का तापमान वैश्विक सतह के तापमान से अधिक गर्म होता रहेगा। 1901 से 1971 की तुलना में आज के समय में समुद्र के स्तर में वृद्धि की दर लगभग तीन गुना अधिक हो गई है। संभावना यह भी जताई जा रही है कि 2050 से पहले कम से कम एक बार आर्कटिक की समुद्री बर्फ समाप्त हो जाएगी। ग्रीनलैंड की बर्फ में भी लगातार गिरावट देखने को मिलेगी। रिपोर्ट में कहा गया है कि सबसे ठंडे दिनों में आर्कटिक का तापमान तीन गुना बढ़ जाएगा। नतीजतन उष्णकटिबंधीय महासागर और आर्कटिक में समुद्री हीट वेव की बारंबारता में बढ़ोतरी होती रहेगी। वैश्विक जल चक्र में परिवर्तन जारी रहेगा और जलवायु में अधिक बदलाव के चलते बाढ़ और सूखे जैसी घटनाओं की तीव्रता में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। CO2 उत्सर्जन की बात करें तो मनुष्य ने आज तक 2400 बिलियन टन CO2 का उत्सर्जन किया है। हर साल हम मोटे तौर पर 40 बिलियन टन CO2 का उत्सर्जन कर देते हैं। भूमि और महासागरों की कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने की क्षमता में भी गिरावट देखने को मिलेगी। ऐसे में पृथ्वी पर उत्सर्जित होने वाला CO2 वातावरण में ही बना रह जाएगा। इस संचयी उत्सर्जन का असर ग्रीनलैंड की बर्फ पर भी पड़ेगा। डीप ओशियन वार्मिंग और आइस शीट पिघलने से सदियों और हजारों साल तक समुद्र के स्तर में वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा। ऐसे में आइए अब जानते हैं कि जलवायु परिवर्तन पर यूएन की IPCC रिपोर्ट भारत के लिए कितनी गंभीर है। IPCC की रिपोर्ट अगर दूसरे देशों को पर्यावरण विनाश के लिए कार्बन उत्सर्जन कम करने को लेकर ध्यान दिला रही है तो भारत को भी इसे दूसरे नजरिए से देखने की जरूरत है।
कार्बन उत्सर्जन के मामले में चीन और अमेरिका के बाद भारत तीसरे स्थान पर है। इस बात को ध्यान में रखते हुए भारत पहले ही इस बात को कह चुका है कि वह पेरिस जलवायु समझौते के अपने वादे को पूरा करने की दिशा में बढ़ रहा है और 2005 के स्तर के अनुसार वह 2030 तक 33 से 35 प्रतिशत कार्बन उत्सर्जन कम करेगा। इसके बावजूद IPCC की रिपोर्ट में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाले देश भारत को जलवायु खतरे की 2019 की सूची में सातवें पायदान पर रखा गया है, जिसे वह नजरअंदाज नहीं कर सकता है। आने वाले दशकों में सभी क्षेत्रों में जलवायु परिवर्तन के प्रभाव देखने को मिलेंगे। भारत को लेकर रिपोर्ट में कहा गया है कि 21वीं सदी में heat waves, humid heat stress और चक्रवात जैसी घटनाओं की तीव्रता काफी अधिक रहेगी। मानसून में होने वाली बारिश में भी बदलाव आने की उम्मीद है। वार्षिक और ग्रीष्मकालीन मानसून वर्षा दोनों में बढ़ोतरी होने का अनुमान है। भारतीय उपमहाद्वीप के लिए कहा गया है कि चरम गर्मी में जहाँ बढ़ोतरी देखी गई है, वहीं चरम सर्दी में कमी रही है। यही रुझान आने वाले दशकों में भी देखने को मिलेंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि मानवीय गतिविधि के कारण वातावरण में एरोसॉल और पार्टिकुलेट मैटर की उपस्थिति ने भारतीय महाद्वीप में वर्षा की घटनाओं को प्रभावित किया है। बीसवीं सदी के मध्य से दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशियाई मानसून वर्षा में कमी का भी प्रमुख कारण एरोसॉल और पार्टिकुलेट मैटर में वृद्धि है। आने वाले समय में पूर्वी एशियाई ग्रीष्मकालीन मानसून की बारिश में भी बढ़ोतरी देखी जा सकती है। रिपोर्ट में global warming के लिए भी मानव गतिविधियों को स्पष्ट तौर पर जिम्मेदार ठहराया गया है। global warming का असर हमें काफी लंबे समय तक देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि यदि हम प्री इंडस्ट्रियल लेवल से तापमान को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित भी कर देते हैं तो भी हमें चरम मौसम की घटनाएँ देखने को मिल सकती हैं। इन सब के अलावा भारत के जल चक्र में भी काफी तेजी आएगी। इससे वर्षा के पैटर्न के साथ साथ मानसूनी वर्षा में वृद्धि भी प्रभावित होगी। बात करें हिंद महासागर की तो इसका सी लेवल अन्य क्षेत्रों की तुलना में काफी तेज गति से गर्म हो रहा है। इसका सी लेवल सालाना तीन दशमलव सात मिमी की दर से बढ़ रहा है। साथ ही एक्सट्रीम सी लेवल घटनाएँ जो पहले हर 100 साल में एक बार होती थीं, अब लगभग हर साल देखी जाएँगी। इससे इसके आसपास के क्षेत्र भी प्रभावित हो सकते हैं। तटीय क्षेत्रों में 21वीं सदी के दौरान समुद्र के स्तर में निरंतर वृद्धि देखी जाएगी, जिसके परिणाम स्वरूप तटीय कटाव और निचले इलाकों में काफी अधिक बाढ़ की घटनाएँ देखने को मिल सकती हैं। शहरों में गर्मी, भारी बारिश की घटनाओं से बाढ़ और तटीय शहरों में समुद्र के स्तर में वृद्धि जैसी घटनाएँ देखने को मिल सकती हैं। अल नीनो जहाँ भूमध्य रेखीय प्रशांत महासागर के असामान्य रूप से गर्म होने का, वहीं ला नीना ठंडा होने का कारण है। अल नीनो और ला नीना भारत में मानसूनी वर्षा को भी प्रभावित करते हैं। भारत के पहाड़ी इलाकों की बात करें तो 1970 के दशक के बाद से हिंदू कुश हिमालय दुनिया के अन्य पहाड़ी और ऊंचाई वाले क्षेत्रों की तुलना में काफ़ी तेज गति से गर्म हो रहा है। इससे इसकी बर्फ़ में काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है। हालाँकि इसी अवधि के दौरान काराकोरम हिमालय और तिब्बत के पठार वाले क्षेत्र में बर्फ़ की मात्रा की संतुलित अवस्था देखी गई और यहाँ तक कि यहाँ हिमपात जैसी घटनाएँ भी देखी गईं। लेकिन IPCC के अनुमानों के मुताबिक हिंदुकुश हिमालय और तिब्बत के पठार वाले क्षेत्र में भारी बारिश और इससे बर्फ़ में बढ़ोतरी जैसी घटनाएँ देखने को मिलेंगी। ऐसे में कहा जा सकता है कि भारत सबसे अधिक जलवायु संवेदनशील देशों में से एक है। लिहाजा हमें यह स्वीकार करना चाहिए कि भौगोलिक दृष्टि से दूर के जलवायु परिवर्तन भी हमारे मानसून और चरम मौसमी घटनाओं की तीव्रता के परिणाम हो सकते हैं। आइए अब देखते हैं क्या हो आगे की राह। जलवायु परिवर्तन कोरोना महामारी से भी अधिक घातक हो सकता है, ऐसा कई जलवायु विशेषज्ञों का मानना है। इसकी वजह यह है कि जलवायु परिवर्तन की वजह से आगे भी हमें कई घातक और जानलेवा प्राकृतिक और जलवायवीय घटनाएँ देखने को मिल सकती हैं, जिसकी वजह से भारी जान माल का नुकसान हो सकता है। इन खतरों पर गंभीरतापूर्वक गौर करते हुए हमें कार्बन उत्सर्जन में भारी और तत्काल कटौती करनी होगी। इस सदी में तापमान तभी दो डिग्री सेल्सियस से नीचे रहेगा जब उत्सर्जन को 2050 तक ज़ीरो पर लाया जाएगा। गौरतलब है कि दुनिया भर में बिजली, परिवहन और गर्म करने के उपकरण 80 फ़ीसद ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं। यही वो चीज़ें हैं जो नेट ज़ीरो उत्सर्जन हासिल करने के आड़े आने वालों में सबसे आगे है। नेट ज़ीरो उत्सर्जन से मतलब है जीवाश्म ईंधन वाले वाहनों और कारखानों से होने वाले सभी मानव जनित ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को यथासंभव शून्य के करीब लाया जाना। दूसरा यह है कि किसी भी शेष ग्रीन हाउस गैस को कार्बन को प्राकृतिक और कृत्रिम सिंक के ज़रिए अवशोषित करके वनीकरण इत्यादि के ज़रिए संतुलित किया जाना चाहिए। इस तरह के प्रयासों के ज़रिए ही मानव जनित कार्बन को न्यूट्रल किया जा सकेगा और इससे वैश्विक तापमान में स्थिरता आएगी। भारत को भी इस दिशा में प्रयास करने की सख्त ज़रूरत है। साथ ही केंद्र सरकार को सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार को अपनी अपनी कार्बन न्यूट्रल योजना बनाने के लिए प्रोत्साहित करना होगा। हालाँकि इस दिशा में लद्दाख जैसे केंद्र शासित प्रदेश और सिक्किम जैसे राज्य पहले से ही ऐसी कार्बन न्यूट्रल योजना पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा भारत को net zero emission energy system report जैसे कदमों पर भी काम करना होगा। भारत को ऊर्जा दक्षता, जैव ईंधन आदि पर ध्यान केंद्रित करना होगा। इसके अलावा भारत को प्राकृतिक और मानव निर्मित कार्बन पृथक्करण प्रथाओं दोनों पर भी निर्भर रहना होगा। देश भर में बिजली की मांग को पूरा करने के लिए कम कार्बन ऊर्जा, मसलन पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, हाइड्रो एनर्जी और न्यूक्लियर एनर्जी जैसे साधनों पर तेज़ी से काम करना होगा। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने भी कार्बन उत्सर्जन पर तत्काल कटौती करने का आह्वान किया। ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन कम करने के लिए उन्होंने कोयले और जीवाश्मों के ईंधन के रूप में दो ऐसे एनर्जी सेक्टर के तौर पर चिन्हित किया जिन पर तत्काल नियंत्रण की ज़रूरत है। उनका कहना है कि दुनिया के बाकी देशों को भी नेट ज़ीरो कार्बन अथवा नेट ज़ीरो उत्सर्जन हासिल करने की दिशा में तेज़ी से और गंभीरतापूर्वक काम करना होगा।
सभी देशों, विशेष रूप से जी ट्वेंटी व अन्य प्रमुख उत्सर्जकों को स्कॉटलैंड के ग्लासगो में आयोजित होने वाले कॉप 26 से पहले नेट जीरो एमिशंस अलायंस में शामिल होने की जरूरत है। साथ ही इस दिशा में सभी देशों को अपनी प्रतिबद्धता दिखाने की जरूरत है। गुटेरस का कहना है कि 2030 तक सौर और वायु ऊर्जा को चार गुना करना होगा और इस सदी के मध्य तक हमें नवीनीकरण करने योग्य एनर्जी में निवेश को तीन गुना तक बढ़ाना होगा, तभी हम शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल कर सकेंगे। गौरतलब है कि जलवायु परिवर्तन एक वैश्विक समस्या है, लिहाजा समूची दुनिया को इससे निपटना होगा। हम अकेले इससे नहीं निपट सकते और न ही हर व्यक्ति को बेहतर वातावरण में रहने का अधिकार दिला सकते हैं। जिस तरह से हम कोरोना वायरस और इसके वेरिएंट्स की लड़ाई में पिछड़ रहे हैं, वैसे ही जलवायु परिवर्तन की चुनौती से निपटने में भी हम काफी पीछे होते जा रहे हैं। आज इससे न केवल गरीब देश प्रभावित हो रहे हैं, बल्कि विकसित देशों पर भी इसका असर पड़ रहा है। इसलिए हमें इस दिशा में और तेजी से काम करने और ठोस कार्रवाई करने की जरूरत है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। हाल ही में जारी IPCC की छठी आकलन रिपोर्ट में भविष्य के लिए अनुमानित जलवायु खतरों को इंगित करते हुए इससे निपटने की दिशा में उपयोगी कदमों पर प्रकाश डालिए।